बिलिव सिस्टम जो कलत था ये सही कोई बना सकता है तो यही इस प्रिमाइज को लेकर आज की मूवी आती है अप्टर ए मूवी एक नॉवेल पर बेस्ट है और इसका सेकंड बार्ट भी अब आ चुका है और जब ये अवलेबल होगा तब हम इसे भी करेंगे तो चलिए इस मूवी को एक्स्प्रेंट करना स्टार्ट करते हैं इस मूवी की जो स्टोरी है यह हमारी मेन कैरेक्टर जिसका नाम अधाय टेसा यह हमें सुना रही है टेसा हमसे कहती है कि जब मैं हार्डीन से मिली तब से मेरी पूरी लाइफ चेंज हो गई इसके बाद हम देखते है कि टेसा का ही स्कूल खतम हो चुका है कॉलेज के लिए वो अलग शहर जाना चाहती है उसकी मदर उसके लिए बहुत ही वरीड है पर फिर भी अपनी मदर को उसने मना ही लिया है टेसा का एक बॉइफरेंड भी होता है टेसा को उसके नई कॉलेज छोडने के लिए उसकी मदर और उसका बॉइफरेंड ये दोनों फिर जाते है टेसा कॉलेज को होस्टेल में रहने वाली होती है जब वहाँ उसकी मदर पहुचती है तो टेसा की रूमेट से वहाँ होती है टेसा की रूमेट जब उसकी मदर देखती है तो उसे बहुत ही गलत लगती है यह रूमेट भी टेसा से बात करती है और कहती है कि हम दोनों बहुत ही मज़े करेंगे Without ID उसे कलब में भी वो लेकर जा सकती है Mother को यह बहुत ही bad influence लगता है वो directly Tessa को बाहर बुलाती है Mother कहती है कि तुम यहाँ नहीं रह सकती हम room change कर वालेंगे Tessa कहती है कि प्लीज ऐसा कुछ भी मत करो तुम मुझे पर believe करो मैं कभी भी कुछ भी गलत चीज़े नहीं करने वाली Mother Tessa को कहती है कि सिर्फ तुम्हारा study important है इसी पर तुम्हें focus करना है Tessa भी हाँ कहती है और उसकी बाद उसकी mother चली जाती है Tessa का boyfriend भी डर रहा होता है क्योंकि आप वो एक दूसरे से मिलनी पाएंगे तो उनकी relationship का क्या होगा Tessa फिर से अपने room में आती है उसकी roommate उसे पुछती है क्या कई बाहर चलना है पर Tessa अब मना कर देती है Tessa ने अपने साथ बहुत सारे books वगरा लाये है उसकी friend कहती है कि इतने books कोन लाता है Tessa बोलती है कि मैं bookish हो मैं आमेशा book पढ़ना मुझे अच्छा लगता है नेक्स डे फिर Tessa अपने class में जाती है वहाँ उसका एक friend बनता है जिसका नाम होता है Landon Tessa economics के class में गई होती है पर actual में उसे English पढ़ना होता है पर English पढ़ने से उसे अच्छे से job नहीं मिल सकेगी इसी वज़े से वो economics करकर अच्छे से financial stability पाना चाती है रात में हम देखते है कि Tessa अपने room में होती है नहा कर बाहर आती है तो वहाँ hardin मेठा हुआ होता है उसे देखकर डर जाती है वो कहती है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो उसे जाने की लिए कहती है पर hardin जो है उसके room mate का friend है Tessa को पहरे लगता है कि उसके room mate का यह boyfriend होगा पर उसकी roommate कहती है कि हम दोनों सिर्फ friends है आज hardin और Tessa की room mate यह दोनौ पार्टी में जाने की मना करती है पर Hardin भी कहता है कि तुम्हें देखकर मैं पार्टी में तुम्हें इमेजिन भी नहीं कर सकता देशा एक बुक पड़ रही होती है Harling इसका स्पोयलर देखकर वहाँ से चला जाता है देशा बहुत सारा स्टडी करती है हमेशा उसके फ्रेंड्स को पार्टी मिचाते हुए मज़े करते हुए दिखती है एक दिन उसकी फ्रेंड उसके पास आती है और कहती है कि आज पार्टी है मेरे साथ तुम चलो टेसा भी इस बार रेजिस नहीं करवा थी और पार्टी में चलने के लिए रेडी हो जाती है इस पार्टी में हमें हार्डीन भी आया हुआ है ये दिखता है टेसा अपने फ्रेंड के साथ हार्डीन के पास बैठती है सब ड्रिंक कर रहे होते हैं पर Tessa ड्रिंक नहीं करती फिर भी उसके फ्रेंड उसे एक छोटा सा पेक बना कर दे देते हैं इसके बाद इस गेम खेलने लग जाते हैं यह जो गेम है यह Truth and Dare का गेम है Tessa का जान साता है तो Tessa Truth चूस करती है एक लड़की उसे बुछती है कि ऐसा एक Weird Place बता जहाँ पर तुम Intimate हो चुकी होगी Tessa Uncomfortable हो जाती है सबको पता चल जाता है कि Tessa अब तक किसी के साथ भी Intimate नहीं हुई है इसके बाद वो Tessa को Dare देते हैं Tessa को कहते है कि हो Hardin को उसे Kiss करना पड़ेगा Hardin उसके पास जाता है पर Tessa कहती है कि यह Stupid Game में नहीं खेलने वाली यह कैकर पाहर निकल जाती है उसे फिर उसका Boyfriend का कॉलत है आज उसके Boyfriend से वो बात करने वाली थी पर वो इस Party में आई है इसी वज़े से वो बात नहीं कर पाई उसके Boyfriend को Party का आवाज आता है वो समझ जाता है उसे बुछता है क्या तुमने ड्रिंक की है टेसा भी सब कुछ सच सच बता देती है उसका Boyfriend इस पर नाराज हो जाता है और इसके बात इन दोनों का जगड़ा हो जाता है टेसा फिर इस Party में शांती डुड़ने के लिए उपर की कमरे में आ जाती है इस कमरे में बहुत सारी बुक्स है उसकी जिस तरह से बुक्स में चोईस है तो जो भी इस रूम में रह रहा है उसके भी सेम ही चोईस है यहाँ पर फिर Hardin आ जाता है Hardin केता है कि मेरे रूम में तुम क्या कर रही हो जो बुक्स टेसा के हाथ में होती है उसका एक पैसेज वो उससे सुनाता है टेसा उससे पुछती है कि क्या तुम ड्रंक हो, हार्डिन कहता है कि मैं भी तुम्हारी तरह ड्रिंक नहीं करता है, हार्डिन उसके बहुत ही करीब आ जाता है, टेसा पुछती है कि क्या तुम अभी भी गेम ही खेल रहे हो, हार्डिन कहता है कि अभी भी तुमने डेर कंप्ल यह भी एक रॉमेंटिक नॉवेल था इस बुक के बारे में डिसक्रशन स्टार्ट होती है तो हार्डीन से बूचा जाता है हार्डीन की बातों से हमें यहाँ पता चलता है कि वो प्यारव बिलीव नहीं करता पर टेसा के बिलीव जरा अलग है इन दोनों की व्यूपॉइंट जाती है अपने फ्रेंड लेंडन के साथ यह पाहर निकलती है यह उससे कहता है कि एक उने हमें देखते है कि अपने फ्रेंड के साथ बाहर आई हुई देती है उसके फ्रेंड एक टाटू बनवा रही है उसके क्यों से कहती है घुम भी टाटू बनवा सकती है इसकी मदर हμोसा सिर्ण rest गमेंस केला हमेशा हसी उसकी लाइज़स है आम यहuminess吃äreंड का फ्रेंड भू कभी यह हुए तो तुम मुझे इग्नोर नहीं कर सकती वो उसका फ्रेंड बनना चाता है वो टेसा से कहता है कि चलो मैं तुम्हें एक प्लेस दिखाना चाता हूँ टेसा पहले मना करते थी है पर फिर अपना माइंड जेंज करती है हार्डिन फिर उसे एक जंगल में लेकर जाता है यहाँ पर वो चलते जाते है और एक लेक के पास आजाते है टेसा को यह बहुती ब्यूटिफुल लगता है हार्डिन अपना शर्ड उतारता है और लेक में कोच जाता है वो टेसा को भी बुलाता है Tessa पहले मना करती है क्योंकि उसके पास कपड़े नहीं है और Hardin कहता है कि तुम मेरा शट पहन सकती हो पानी में आकर Tessa Hardin से बोचती है कि तुम इस वर्ल्ल में किस से सबसे ज़ादा प्यार करती हो Hardin कहता है कि यह आंसर तो इसी है मैं सबसे जदा अपने आप से ही प्यार करता हूँ हार्डिन ऐसा पूशता है कि तुम्हेरे ब Connious का नाम क्या है तेसा कहती है कि उसका नाम नहाय है वो High School में हार्डिन पूशता है कि तुम्हें पाने के लिए उसने ऐसा क्या किया तेसा कहती है कि वो बहुत ही nice है हार्डिन कहता है कि nice का दूसरा meaning boring है हार्डिन फिर उसे कहता है कि सास लो और ये दोनों underwater चले जाते है ये उपर आते है तो हार्डिन कहता है कि क्या तुमने ये सुना पुरा silence था ये सबसे ज़्यादा peaceful है ये दोनों फिर एक दूसरे के करीब आजाते है टेसा फिर कहती है कि तुमने तो कहा था कि हम दोनों सिर्फ फ्रेंड्स रहेंगे हार्डिन बोलता है कि हम कभी भी फ्रेंड्स नहीं रह सकते इसके बाद ये दोनों एक दूसरे को किस कर लेते है ये पूल से बाहर आते है और हारीन टेसा को टच करने लग जाता है कुछी सेकंस में उसे टच करना वो बन कर देता है टेसा उसे बुछती है कि तुम स्टॉप क्यों हो गए हारीन कहता है कि हमारे बास बहुत टाइम है इस रिलेशन्शिप को वो स्लोली प्रोग्रेस करना चाता है इसके बाद दूनर रेस्टोरान में आ जाते है एक दूसरे से बहुत बाते करते है टेसा उससे बुछती है कि तुम लव पर बिलिव क्यों नी करते है हारीन कहता है कि अफकोस मैं करता हूँ टेसा भी यह notice कर लेती है, उसे confront करती है, हार्डिन कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, टेसा हार्डिन से कहती है कि अब मैं मेरे boyfriend से break up कर लेती हूँ, उस पर cheat करना गलत होगा, हार्डिन पलट जाता है और कहता है कि मैं तुम्हें date नहीं करने वाला, वो dating पर believe नहीं करता, टे पार्टी के लिए आते है, टेसा और उसके boyfriend भी बहाता है, यहाँ पर सब लोग फिर एक game खेलने लग जाते है, यहाँ पर हार्डिन भी आया है, एक लड़का टेसा से बत्तमीजी करता है, और पीछे नहीं हट रहा होता, हार्डिन को उससा आता है, वस लड़के को बहुत म लगड़ा हुआ है, हार्डिन बहुत ही हर्ड है, इसलिए लेंडन टेसा को उसके पास बुलाता है, लेंडन टेसा को सब कुछ situation बताता है, जब हार्डिन और उसके फादर की fight हुई थी, तो टेसा का नाम भी आ चुका था, हार्डिन और डेसा की बीच में जोसफ हुआ था इसी वज़े से हार्डिन जरा अफसेट है, एसा फिर हार्डिन के पास आती है, हार्डिन केता है, मेरे फादर फिर से शादी करने वाले है, यह उससे सही नहीं लगता, उसकी मदर लंडन में है और उसके financial situation बहुत ही खराब है, और फिर भी उसके फादर किस तरह से जी सकते हार्डिन ने बहुत सारी दारू भी पी होती है, हार्डिन गुस्से में दारू की बोडल तोड़ देता है, त। इसके हात पेचोट आ जाती है, हार्डिन जल्दी से उटकर उस पर मलम पट्टी विगरा करता है, वो टेसा को कहता है, मैंने तुमारे साथ जो भी सब क्या, इसके लिए मैं बहुत ही sorry हूँ, hardin केता है कि मैं गलत था, मुझे लगता था, यो मुझे dating नहीं करने जाए है, पर वो अब टेसा से मिल चुका है, तो उसे टेसा के साथ ही रहना है, hardin फिर टेसा को अपने room में लेकर जाता है, ये दोने एक दूसरे को किस करते है, कडल करते हुए रात में सो जाते है, सुबा जब टेसा उठती है, तो उसके boyfriend के उसे बहुत सारे call आया हुए होते है, टेसा जल्दी से अपने boyfriend के पास पोछती है, तो उसका boyfriend उसे बुशता है, कि आचानक से रात में तुम कहाँ चली गई थी, टेसा कहती है, कि मेरे एक friend को help की ज़रूरत थी है, उसका boyfriend उसे बुशता है, ये ऐसा कौन सा friend था, इन दोनों में बात ही हो रही होती है, तब ही hard in वहाँ जाता है, टेसा का boyfriend सब कुछ समझ गया है, वो गुस्सा होकर वहाँ से चला जाता है, टेसा का ये boyfriend उसका paste friend भी है, वो बच्वन से लेकर आज तक एक दूसरी के अच्छे friends रहे हैं, उसका अपने boyfriend से break up होता है, तो उसे बहुत ही बुरा लगता है, एक दो दिन वो किसी से भी बात नहीं करती, इसके बाद हम देखते हैं कि टेसा हार्डिन से मिलने के लिए आती है, ये दोनों rooftop पर बात करते हैं, टेसा हार्डिन से कहती हैं कि वो मेरा बहुत ही अच्छा friend था, पर तुम उससे बहुत ही जादा हो, तुम मेरे life का एक बड़ा part बन चुके हो, ये दोनों एक दूसरे के साथ हैंग आउट करने लग जाते हैं, अलग-अलग जगा जाते हैं, एक दिन जब ये लाबरेरी में होते हैं, तो लाबरेरी ग्लोज होने के बाद भी ये ही वो छुप जाते हैं, हारडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडड तो तुम्हारे पैसे विगरा सब कुछ में बन कर दूंगी पर Tessa अभी भी ये मानने के लिए रेडी नहीं है Next day Tessa Hardin को एक जगा पर लेकर आता है उसे कहता है कि मेरे फादर की फ्रेंड की ये जगा है उसके फादर की फ्रेंड एक आर्टिस्ट है और वो अलग कंट्रे में रह रही है उसका एगर है पर कभी वो इसे विसिट नहीं करती Hardin टेसा को कहता है कि हम दोने यहां रह सकते है टेसा इसे लेकर सप्राइस्ट होती है Hardin कहता है कि मैंने सुना था कि तुम्हारी मदर तुम्हें सपोर्ट नहीं करने वाली इसे वाज़े से यह मैं अब रेंड करने वाला हूँ Hardin अच्छे से इस रिलेशन्शिप के लिए कमिट कर रहा है तो टेसा भी बहुत ही खुश होती है As a happy couple एक दुसरे को romantic stories पढ़कर सुनाते है Sunset देखते हैं अलग-अलग जगा पर जाते है एक दिन एक वरियम में आये हुए होते है Hardin टेसा से कहता है कि कभी-कभी मैं बिलिव नहीं कर पाता कि तुम मेरी लाइफ में हो वो टेसा से बहुत प्यार करने लग गया है उसे कभी-कभी लगता है कि टेसा को deserve नहीं करता पर टेसा उसे चुप कराते थी है उसे कहती ही कि ऐसा कुछ भी नहीं है उसके बाद हम देखते है कि Hardin के फादर की marriage का आज दीन आता है उसके फादर एक बड़ी party रखते है Hardin बहुत यंगाफ़रबल महसुस करता है पर उसे फिर भी वहाँ आना पड़ता है उसे support देने के लिए टेसा भी उसके साथ आती है टेसा Hardin के फादर से मिलती है उसे वो बाते करने लग जाती है Hardin के फादर टेसा से पुछते है किस subject में तुम master's कर रही हो टेसा कहती है कि मैं economics में कर रही हूँ पर actual में उसे literature में interest है Hardin के फादर कहते है कि अगर तुम्हें financial stability चाहिए तो मेरा एक friend है जिसकी publishing company है यहाँ पर तुम काम कर सकती हो टेसा को भी सुनकर अच्छा लगता है इसके बाद यह सब dinner table पर बैठते है तो Hardin के फादर toast करते है उसके फादर कहती कि मेरे life में बहुत सारी गलत चीज़े थी पर अब उनके जो new wife है उनसे जब वो मिले तो सब कुछ सही हो गया उन्हें जिने का एक नया रास्ता अब मिला है Hardin के बारे में भी बहुत अच्छी चीज़े उसके फादर कहते है Hardin इस पर भी गुस्ता हो जाता है वो टेसा से कहता है कि जब मैं छोटा था तो मेरे फादर हमेशा से ड्रिंक करते थे कभी भी अच्छे फादर वो नहीं थे अब वो अच्छानक से कैसे वदल सकते है उसके फादर ने बहुत सारे लोगों से पैसे भी लिये थे इसी वज़े से उसके मदर को भी एक बार मार खाना पड़ा था उन्हें फादर को बहुत ही हेट करता है फादर का टोस्ट खतम हो जाने के बाद फादर हार्डिन से मिलने के लिए आते है हार्डिन अफसेट है और उनसे जगड़ा ही करने वाला है तब ही टेसा उसे रोक लेती है यह दोनों फिर डांस करते हैं जब घर बहुचते है तो पहली बार आज रात वो इंटिमेट हो जाते है इसके बाद नेक्स डे हम देखते है कि टेसा अपने कॉलेज में होती है तब ही उसे एक लड़की मिलने के लिए आती है जिसका नाम होता है मॉली यह हार्डिन की ही एक फ्रेंड है टेसा से पुछती है तुम्हेरा पोई फ्रेंड कहीं दीखनी रहा हार्डिन की फ्रेंड को हार्डिन और टेसा की बीच में जो रिलेशन्शिप है इसके बारे में पता नहीं है टेसा कहती है कि मैंने उसके साथ ब्रेक अप कर लिया है यहां Molly को पता चलता है कि Tessa और Hardin डेट कर रहे है इन दोन में बहुत ही awkward conversation होती है Tessa को यह बहुत ही अजिब लगता है शाब में जब वो घर पर होती है तब Hardin के mobile और message आते है Molly ने Hardin को उससे मिलने के लिए बुलाया होता है Tessa है messages देखती है और Hardin से कहती है कि वो तुमें क्यों बुला रही है Hardin कहता है कि तुम इसे ignore कर दो मैंने उसे reply भी नहीं किया है इसके बाद Hardin घर से बाहर निकल जाता है रात हो जाती है पर फिर भी वो घर पर नहीं आता Tessa को already शक है ही तो घर से बाहर निकलती है स्टेल के रूम में नहीं रह रही है तुम कहां रह रही हो Tessa कहती है कि मैं और Hardin relationship में एक अलग जगा पर रह रहे है यह सुनकर Molly को बहुत ही हर्ड मैसुस होता है क्योंकि वो हमेशा से Hardin को पसंद करती थी यह Tessa को कहती है तुम्हें सब कुछ चीसे पता नहीं है तभी Hardin वहा जाता है Hardin को अब जानना है कि Molly क्या कहना चाती थी Hardin टessa को बाहर लेकर जाना चाता है पर Tessa यहीं रुकती है Molly Hardin से कहती है कि अब यह ज़्यादा आगी चला जा चुका है Molly फिर Tessa को सब कुछ सचस बता देती है वो कहती है कि जिस रात हम truth और dare खेल रहे थे तुम वहाँ से चली गई थी तब हमने Hardin को एक dare दिया था वो Tessa को एक वीडियो दिखाती है जिसमें Hardin कहे रहा होता है कि वो Tessa को अपने पैर में गिरा सकता है Tessa को एक देखकर बहुत ही हर्ट मेसूस होता है Tessa के friends भी आया है वो सबसे कहती है कि तुम सब को पता था और फिर भी तुमने कुछ भी नहीं कहा Hardin उसके पीजे भी जाता है पर Tessa उसे कुछ भी बात नहीं करना चाती है Hardin उसे समझाता है कि मैंने तुमें जानने से पहले ये बेट लगाई थी Hardin उसे बताना चाता है कि उसे बहुत प्यार करता है पर Tessa वहाँ से चली जाती है Tessa हर्ट होकर फिर से अपने घर आ जाती है अपनी मदर से स्वारी कहती है Tessa की मदर हमेशा उसे जो चाहिए था वही Tessa से करवाती आ रही है Tessa की मदर को भी बुरा लगता है और वो भी Tessa को स्वारी कहती है इसके बाद Tessa अपने एक्स बॉर्फरेंट से मिलने के लिए आती है Tessa उसे कहती है कि कभी भी तुम हर्ट हो जाओ ऐसा में नहीं चाहती थी Tessa का एक्स बॉर्फरेंट कहता है कि मुझे पता है कि तुम कुभी मुझे हर्ट नहीं कर सकती है उसने Tessa को माफ कर दिया है वो कहता है कि हम बड़े होते हैं अपने आपको डिस्कवर करते हैं इसमें कुछ बूरी चीज नहीं है यह दोनों फिर से एक दूसरे के आच्छे फ्रेंट्स बन जाते हैं Tessa को भी पुब्लीशिंग में कुछ करना है तो हार्टिन के फादर ने जो पुब्लीशिंग कमपनी कही थी वहाँ पर वो अपलाय करती है यहाँ पर वो सिरेक भी हो जाती है Tessa फिर से अपने कॉलेज में आती है उसका year अब end हो रहा है year के ending में उनके literature class में उन सब को essays लिखने होते है इसमें एक बड़ा सा लेटर हार्टिन ने Tessa के लिए लिखा होता है जो अपने teacher को submit कर देता है teacher यह पढ़ती है और Tessa को दे देती है हार्टिन टessa को जिस जगा पर पहली बार लेकर आया था लेक के पास वहाँ जाकर रिलेटर पढ़ने लग जाती है इसमें हार्टिन लिखता है कि मैंने बहुत सारे romantic novels पढ़े है इसमें हमेशा से लिखा था यह प्यार के बिना life बहुत ही अधूरी है हमारे अंदर जो भी damage है यह प्यार से सही हो सकता है मुझे हमेशा से लगता था कि यह सब गलत है कभी भी मैंने इस पर believe नहीं किया पर जब मैं तुमसे मिला तब से मेरी सब कुछ thinking change हो गई मैं अन्देरे में था तुमने मेरा हाथ पकड़ा और उजाले में मुझे लेकर गई मैं क्या था कि कभी भी मुझे पता नहीं था तुमने मुझे से पूछा था कि सबसे जादा मैं किस से प्यार कर सकता हो अब उसका answer मेरे पास है वो टेसा से अपने आप से भी ज़ादा प्यार करता है वो टेसा से माफी माँगता है टेसा अब उसे माफ कर देती है यही मूवी इंड हो जाती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो प्लिस वीडियो को लाइक कर दीजिएकगा बहुत सारी इस तरह की मुविज लेकर आते रहते हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देजिए और बेन इनुकेशन आइकों दबने में मत भूले हैं फिर से मिलेंगे और एक नहीं मुविज साथ तब तकी ले थाएंग्यो और आप अपने आपका ख्याल रखिये